Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, मार्च में आप कौन कौन से प्लांट की कटिंग ग्रो कर सकते हो, इसी वीडियो में सब कुछ बताऊंगी। सारे प्लांट्स के नेम, प्राइस, Care Tips सब बताऊंगी। वीडियो पूरा ज़रूर देखिए, बहुत हेल्पफुल रहेगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। फर्स्ट प्लांट मेरे सामने आप देख रहे हो वाइट वेलवेट, बिल्कुल आर्टिफिशियल जैसे ये प्लांट लगता है और वन हंड्रेड रुपीज़ का नर्सरी में आपको मिलता है। इसको आप हैंगिंग पॉट में लगाइए, प्लास्टिक बोतल में लगाइए, छोटे पॉट में लगाइए। इंडोर के लिए बेस्ट प्लांट है। इसको आधा एक घंटे की धूप चाहिए होती है। परमानेंट प्लांट है। इसकी छोटी छोटी कटिंग बहुत ईजी तैयार होती हैं और इसके ऊपर छोटे छोटे फूल भी खिलते हैं, लेकिन फूलों से ज़्यादा सुंदर इसकी पत्तियां लगती हैं क्योंकि ग्रीन कलर की पत्तियों पर वाइट कलर का जाला सा बना रहता है। ऐसे लगता है जैसे कोई आर्टिफिशियल प्लांट रखा हुआ है। जल्दी से ख़राब नहीं होता, पंद्रह से बीस दिन में वर्मी कंपोस्ट बस डालते रहिए। नेक्स्ट हमारा है एंथूरियम प्लांट। एंथूरियम भी परमानेंट प्लांट है। सर्दियों में बहुत अच्छे ग्रो करते हैं, लेकिन गर्मियों में इनकी थोड़ी ग्रोथ रुक जाती है, पत्तियां पीली होकर गिर जाती हैं। ऐसे में आप इनके आसपास पानी भर के रखिए ताकि इनको थोड़ा मॉइस्चर मिलता रहे। इनके फूल ज़्यादातर से डेकोरेट के लिए यूज़ किए जाते हैं क्योंकि ये महीनों तक ऐसे के ऐसे ही फ्रेश दिखाई देते हैं। बुके वगैरह में लगाए जाते हैं। थ्री हंड्रेड, टू हंड्रेड तक ये प्लांट आपको नर्सरी में मिलता है। इसके पास बेबी प्लांट निकलते रहते हैं तो आप उन्हीं को निकाल कर अभी अपने न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। इसकी मिट्टी में आप गर्मियों में थोड़ा कोकोपीट भी अगर ऐड करोगे ना तो भी ये प्लांट बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है, क्योंकि कोकोपीट अपने अंदर पानी को काफ़ी देर तक होल्ड करके रखता है, इस वजह से। और छाया वाला ये प्लांट है। पॉइंसेटिया प्लांट, पॉइंसेटिया भी काफ़ी लॉन्ग टाइम चलने वाला प्लांट है और इसकी रेड कलर की पत्तियां देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती हैं। इसको कटिंग से ग्रो करना काफ़ी आसान रहता है। इसकी कटिंग को आप वर्मी कंपोस्ट में और कोकोपीट में ग्रो करोगे तो जल्दी ग्रो होगी। दो से तीन घंटे की अच्छी धूप मिल जाए ऐसी जगह इस प्लांट को रखिए। अगर आप प्लास्टिक के पोट में लगा रहे हो तो आपको पानी का ध्यान रखना होगा क्योंकि प्लास्टिक के पोट में पानी ज़्यादा देर तक नहीं सूखता है। Three hundred, four hundred, five hundred तक ये प्लांट आपको नर्सरी में मिलते हैं, इस वजह से भी आपको इनका ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट हमारा पिटोनिया प्लांट। पिटोनिया को भी कटिंग से ग्रो करना बहुत आसान है। इनके ऊपर सीड पोट बनता है तो आप इसके सीड्स को भी ग्रो करते कर सकते हो, कटिंग से भी ग्रो कर सकते हो। ये कटिंग से अगर इसकी कटिंग आप वर्मी कंपोस्ट में लगाओगे तो बहुत जल्दी तैयार होगी। नर्सरी में आपको ओनली ट्वेंटी रुपीज़ का ये प्लांट मिलता है। पूरा दिन की धूप में रखिए, हैंगिंग पॉट में लगाइए। हाँ, सरसों खली की फर्टिलाइज़र इसमें पंद्रह से बीस दिन में एक बार आपको ज़रूर से डालनी होती है, उसी से इन प्लांट पर बहुत अच्छे फूल आते हैं। डायंथस प्लांट, डायंथस की भी आप अभी कटिंग ग्रो करोगे तो सिर्फ वन वीक के अंदर ही आपकी तैयार हो जाएगी। डायंथस के ऊपर भी बीज बनता है, सीड पोट बनता है, तो आप इसके सीड्स को ग्रो भी कर सकते हो और उठाकर रख भी सकते हो नेक्स्ट सीजन के लिए। फूलों के कलर बहुत सारे मिलते हैं, इसको पूरा दिन की धूप में रखा जाता है। हैंगिंग पॉट में भी आप इसको ग्रो कर सकते हो, नॉर्मल पॉट में भी ग्रो कर सकते हो। पंद्रह से बीस दिन में एक बार सरसों खली का फर्टिलाइज़र डालिए, उसी से इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी रहेगी और फूल भी देता रहेगा। इनकी कटिंग भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहती हैं, तो आप इनको सॉफ्ट मिट्टी में ही तैयार करिए। क्लांचू प्लांट, क्लांचू भी परमानेंट होते हैं, देसी होते हैं, हाइब्रिड होते हैं। सिक्सटी रुपीज़ से स्टार्ट होकर वन हंड्रेड फिफ्टी तक आपको नर्सरी में मिलते हैं। इनकी एक एक पत्ती से न्यू प्लांट निकलते हैं, क्योंकि ये सकुलेंट होते हैं तो इनमें आपको पानी भी कम डालना होता है। दो से तीन घंटे की अच्छी धूप मिल जाए ऐसी जगह पर रखा करें और एक एक पत्ती से जितना मर्जी आप इनके प्लांट तैयार कर सकते हो, वो भी नए। इनको छोटे पोट में लगाइए, बड़े पोट में लगाइए, हैंगिंग पोट में लगाइए, मिट्टी के पोट में लगाइए, आप अपने अकॉर्डिंग इस प्लांट को डेकोरेट कर सकते हो। सो मैरीगोल्ड प्लांट, गेंदा भी बोलते हैं इसको। इसी के सूखे हुए फूलों से कटिंग से ग्रो करना बहुत आसान रहता है, तो आप इस प्लांट को भी कटिंग से अभी तैयार कर सकते हो। इसके जो फूल सूख जाते हैं, अगर आप उन्हीं को मिट्टी में डाल दोगे तो आपके पास न्यू प्लांट तैयार हो जाएगा। नर्सरी में भी ये आपको ओनली ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ के मिलते हैं, परमानेंट रहते हैं। इनकी हाइब्रिड वैरायटी होती हैं, देसी रहती हैं, मिनी गेंदा होते हैं जिनके फूल छोटे छोटे रहते हैं और कलर भी बहुत सारे होते हैं। मैंने कुछ प्लांट कटिंग से, कुछ बीज से इस तरीके से इनको तैयार किया हुआ है। चंपा प्लांट, चंपा की भी बहुत सारी वैरायटी होती हैं और चंपा को कटिंग से ग्रो करना काफ़ी आसान रहता है। नर्सरी में आपको एट्टी रुपीज़ का मिलेगा, लेकिन सड़कों किनारे मंदिरों में ये प्लांट बहुत खड़े रहते हैं। आपको इन्हें थोड़ा बड़े पोट में लगाना होता है, मिनिमम दस से बारह इंच के पोट में, क्योंकि इनकी ग्रोथ काफ़ी बढ़ती है और ये ट्री शेप ले लेते हैं। पानी थोड़ा कम डालोगे तो फूल ज़्यादा आएंगे, छाया में रखोगे तो फूल कम आएंगे, पत्तियाँ ज़्यादा आएंगी, इसलिए इसको आप पूरा दिन की धूप में रखें। और इसकी कटिंग बहुत जल्दी तैयार होती है। फूलों के कलर भी आपको इसमें कई सारे देखने को मिलते हैं, जैसे वाइट होता है, रेड होता है, येलो होता है, पिंक होता है। मेरे पास भी तीन से चार कलर इसके हैं। नाग चंपा भी होता है, इनकी हाइट कम से कम फाइव से सिक्स फीट हो जाती है। यूफोरबिया मिली प्लांट, ये भी काफ़ी हार्डी और परमानेंट प्लांट है। फूलों के गुच्छे आते हैं। इसकी कटिंग ग्रो करने के लिए आपको कटिंग को एक दिन सुखाना होगा, क्योंकि इसके अंदर से जो दूध से टाइप का निकलता है वो कटिंग को ग्रो नहीं होने देता जल्दी से। अगर आप उसको सुखा लोगे तो आपकी कटिंग जल्दी तैयार होगी। तो आप अभी इस प्लांट की कटिंग भी ग्रो कर सकते हो। नर्सरी में आपको एट्टी से हंड्रेड रुपीज़ का मिलता है। ये भी एक सकुलेंट की वैरायटी होती है, तो इसमें भी आपको पानी कम डालना होता है। ये प्लांट ना सर्दी में ख़राब होता है ना गर्मी में। सर्दी में बस इसके थोड़े पत्ते पीले होकर गिरते हैं, अदरवाइज़ प्लांट आपके पास ऐसे के ऐसे ही रहता है।
मैंने इसको 10 इंच के पोट में लगाया हुआ है और काफ़ी अच्छे फ्लावरिंग इस पर होती है, कलर बहुत सारे मिलते हैं। सदाबहार या फिर विंका भी बोलते हैं। ये प्लांट भी काफ़ी लॉन्ग टाइम चलने वाले हैं, तो आप इनको भी कटिंग से भी तैयार कर सकते हो, बीजों से भी तैयार कर सकते हो। फूलों के कलर बहुत सारे मिलते हैं, ओनली ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ के नर्सरी में मिलेंगे। गर्मियों में काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाने वाला ये प्लांट रहता है, क्योंकि इसके फूल ना हम पूजा में भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे मंदिर में जाते हैं तो उस पर्पज़ से। और ये आप क्या क्या करें कि 15 से 20 दिन में एक बार इनमें फंजीसाइड पाउडर का यूज़ किया करें तो आपका ये प्लांट ख़राब नहीं होगा। दो से तीन घंटे की बढ़िया धूप मिल जाए ऐसी जगह रखा करें। कोलियस प्लांट, कोलियस को भी इसकी रंग बिरंगी कलरफुल पत्तियों से ही पसंद किया जाता है। फोर्टी फोर्टी रुपीज़ के आपको नर्सरी में बहुत सारे मिलेंगे। इसको घना करने के लिए आपको इसके ऊपर के टिप से पिंच करते रहना होता है। पानी कम डालिए, ज़्यादा पानी डालोगे तो इसके स्टेम्स जो होते हैं गल जाते हैं। इसके ऊपर के टॉप से आप अभी कटिंग लेकर ग्रो करिए, ओनली वन वीक में दस दिन में के अंदर आपकी कटिंग तैयार हो जाएगी। कटिंग हमेशा लगाकर छाया वाली जगह पर रखा करें, जहाँ पर उसको सिर्फ सुबह की आधा घंटे की या फिर पंद्रह मिनट की अच्छी धूप मिल जाए, उससे ज़्यादा धूप ना मिले। कटिंग में ना तो ज़्यादा पानी डालें, ना उसको बिल्कुल कीचड़ टाइप का होने दें, क्योंकि ज़्यादा पानी से भी फंगस लग जाती है। टिकोमा प्लांट, टिकोमा आपको नर्सरी में वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के मिलते हैं। कटिंग से इजी तैयार होगा अभी ये प्लांट। इसके फूलों के कलर भी बहुत सारे मिलते हैं। ये एक परमानेंट प्लांट है, गुच्छे आते हैं इसमें फूलों के। ये प्लांट मैंने कटिंग से तैयार किया हुआ है। मैंने इसकी छोटी सी कटिंग लगाई थी और बहुत ही जल्दी से तैयार हो भी गई है। मैंने इसको दस इंच के पोट में लगाया हुआ है, पूरा दिन की धूप में रखा हुआ है, क्योंकि ये प्लांट भी जल्दी से ख़राब नहीं होता। तो आप इसको भी अपने गार्डन में डेकोरेट के पर्पज़ से रख सकते हो। इसके फूल लेकिन दो से तीन दिन ही चलते हैं, गुच्छों में खिलते हैं। पर्पल कलर में है मेरे पास, मेरे पास इसके येलो कलर भी हैं। यहाँ पर हमारा हिबिस्कस प्लांट है, तो आप हिबिस्कस को भी अभी कटिंग से तैयार कर सकते हो। हिबिस्कस जो होते हैं परमानेंट रहते हैं, सिक्सटी रुपीज़ से स्टार्ट होकर थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड तक आपको नर्सरी में देखने को मिलेंगे, क्योंकि इनकी बहुत सारी वैरायटी होती है। इनमें ज़्यादातर मिली बग्स वगैरह लगते हैं, उसके लिए आप नीम ऑयल का यूज़ कर सकते हो। केयर कैसे करनी है मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं, चैनल पर जाकर आप चेक कर सकते हो। यहाँ पर हमारा क्रिसेंथेमम प्लांट है, तो आप अभी क्रिसेंथेमम की भी कटिंग ग्रो कर करोगे तो आपके पास नेक्स्ट सीजन के लिए भी ये प्लांट सेव हो जाएगा। ये सभी प्लांट मेरे कटिंग से तैयार किए हुए हैं और इन कटिंग को तैयार करके मैंने इनको शेड में रख दिया है ताकि इस पर पूरा दिन की धूप अब ना पड़े। अगर आपके प्लांट में फूल आए हुए हैं तो फूल सूखने का टाइम आ गया है, उनको कटिंग करके आप भी थोड़ा शेड में रख दीजिए। नर्सरी में भी इस टाइम ये प्लांट आपको मिल जाएगा। सिक्सटी से one hundred, one hundred fifty rupees के मिलते हैं, क्योंकि इनकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं। इम्पेशियन प्लांट, इम्पेशियन प्लांट को कटिंग से ग्रो करना आसान रहता है। इनकी पत्तियाँ फूल देखने में बहुत प्यारे लगते हैं। वन हंड्रेड रुपीज़ का ये प्लांट आपको नर्सरी में मिलता है। आठ इंच के पोट में लगाइए। मैंने इसको मिट्टी के पोट में लगाया हुआ है। वैसे इनको हैंगिंग पोट में भी लगाया जाता है। इनकी वैरायटी बहुत सारी होती हैं। ये भी सकुलेंट वैरायटी से होते हैं तो इनमें पानी कम डाला जाता है क्योंकि इनके स्टेम काफ़ी मोटे होते हैं, ज़्यादा पानी से वो गल भी सकते हैं। इसी में आपको मिनी प्लांट भी मिलते हैं जिनके फूलों के साइज़ थोड़े छोटे होते हैं और बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। ज़्यादा पानी डालोगे तो गल जाएगा, कम पानी डालोगे तो पत्तियाँ सिकुड़ जाएंगी, इसलिए चेक करिए, मॉइस्चर बना कर रखिए। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। मिलते हैं नेक्स्ट एक बढ़िया सी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी गार्डनिंग।